दोस्तों अटवा चले मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मोबाइल की होम बटन मोबाइल की पाड़ बटन का दो ऐसी खुफिया राज और खुफिया ट्रिक के बारे में बताऊंगा जो 99% android user है जो ये दोनो बटन का ये राज के बारे में ये ट्रिक के बारे में नहीं जानते होंगे ना आपको किसी ने भी नहीं बताऊगा अगर दोस्तों ये दोनो बटन का ये खुफिया ट्रिक के बारे में जान लेते हैं तो android experience को और भी बहतरीन बना सकते हैं और काफी smart बन सकते इस दोनों बटन का ये trick को आप जान लेते हैं तो अगर दोस्तो जानना चाहते हैं कि इस दोनों बटन से क्या खुफिया trick है क्या खुफिया राज है तो आपको इस वीडियो को देखना होगा पुरी लास तक मैं तो कहता है इस वीडियो को जरूर देखना तीन से चार मिनिट का वीडियो बनेगा इससे जादा वीडियो लंबा नहीं बनेगा और आपको काफी अच्छी ट्रिक मिल जागा तो इस वीडियो को बिस मत किजेगा इस वीडियो को पूरी लासक देखेगा तो दूसर चली मैं आपको बता देता हूँ कि इस दोनों बटन से क्या खुफिया ट्रिक है, क्या खुफिया राज है और इससे आपको क्या फायदे होंगे तो चली मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो के अंदर मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट मेरा नामे सितारे और आप देख रहे होगा तोगा यूटूब चैनल अगर दोस्तों जानना चाहते हैं इस दोनों बटन का खुफिया राज के बारे में तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कीजएगा जितनी भी लोग देख रहे हैं सभी को लाइक करना होगा शेर करना होगा और यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कीजए और यहाँ पर घंटी आएगा ना इसे घंटी को भी दबा दीजएगा जैसे दबाने का नीचे स्कॉल से दो ऐसे काम कर सकते हैं. सबसे पहला काम कर सकती कि मोबाइल की दो बार home button को click करेंगे, तो यहाँ पे camera open हो जागा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगो कि setting aanपको कहां पे मिलेगा. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे mobile की home button को 3 बार दबाएंगे, तो यहां पर एक्सबिलेटी में डियरेक्ट जा सकते हैं जैसे कि दोस्तों यहां पर दबा रहा हूं एक दो तीन तो यहां पर एक्सबिलेटी में यहां पर चला गया सेटिंग के अंदर तो यह फीचर आप अपने मोबाल के अंदर कैसे ले सकते हैं तो सबसे पहले क्या करना अपने मोबाल के सेटिंग में जानने के बाद यहां पर सबसे पहले मिल जागा एडवांस फीचर मिल जागा तो यहां पर किलिक किजे और जैसे किलिक करने के वहां पर देखने क्यामरा और इसे अनेबल करने के बाद मोबाल की होम बटन को दो बार दबाएंगे तो यह कैमरा open हो जाएगा ठीक है उसके आद यहां पर back कर लेता हूं और चले दूसरा setting की बात करो जो accessibility को direct open कर सकते हैं तो यहां पर accessibility का अंदर जाना होगा पर देखर एक setting में जागा direct access इसको click कीजेगा और उपर में बंद होगा तो यहां पर इस तरह से बंद होगा तो इसे अनेबल कर लिजे और यह accessibility को खोलना चाते है तो इसे भी अनेबल कर लिजे और तीन बार दवाएंगे तो यहां पर accessibility में जा सकते हैं जैसे कि दोस्तो फूर इंपल एक दो तो देख सकते हैं यहाँ पर accessibility में चला गया तो यह मिलता फीचर जो आपकी mobile की home button से कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं mobile की power button का क्या खुफिया trick है और इससे क्या फायदे होंगे तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर call मैंने किया हूं call करने के बाद यहाँ पर call को receive करता हूं और जैसे receive करने के बाद यहाँ पर आपको बता देता हूं कि mobile की power button से क्या खुफिया trick है क्या खुफिया राज है तो उसके बारे में आपको बता देता हूं तो यहाँ पर call आन कि इस्क्रीन लॉक नहीं होता है और डिरेक्ट आप जिम में डाल देते हैं इससे क्या होगा कि कुछ ना कुछ टिपाता रहेगा किसी को भी कॉल लग जाता है किसी को मैसेज भी सेंड कर सकते हैं जिम में रहेगा तो कुछ ना कुछ टिपाता ही रहेगा क्योंकि आपका मोब सबसे पहले क्या कर ना गा अपनी मोबाल के जाना कि ऑंदर आपको मिल जाँगा करना होगा जैसे करनी के बाद यहां पर लिखा ओका एंड ऐंडिंग कौल इसको कौना होगा क्याना पर देख रहें प्रेस पाबर क्या बटन की टु एंड कॉल तो यहां उठा सकते अपने mobile की power button के अंदर तो दोसो बस यही था आप सभी को बाताना था यही दो button के ये खुफिया trick के बारे में जो आप लोग नहीं जानते होंगे अगर दोसो ये वीडियो पसंद आती तो इस वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा अपने दोस्तों के साथ और हमारी चैन को पहली बात देखने तो subscribe भी का लिजेगा साथ में घंटी को दवाना बिल्कुल न वोले और दोस्तों comment मताए कि कौन सा आपको feature चलागा या power button का या home button से तो मुझे ज़रूर comment कीजेगा तो दोस्तों फिरी मिलेंगे किस और excited वीडियो के साथ अपना ख्याल देखिए, take care and good bye